Welcome to our channel. आज हम लोग देखेंगे electric dipole, जो कि हमारा क्या है, इलेक्ट्रोस्टैट का लेक्चर नंबर सेवेंथ है। इसमें हम लोग क्या-क्या कवर करने वाले हैं एक बार हम देख लेते हैं। तो इसमें तो हम सबसे पहले electric dipole के बारे में जानेंगे क्या होता है। देन हम लोग क्या करेंगे, पता करेंगे कि electric field dipole के द्वारा कितना होगा। पहले तो हम एक्सिस के अलोंग पता करेंगे, फिर उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पता करेंगे, देन, देन फिर हम क्या करेंगे, जनरल पता करेंगे। देन हम लोग क्या पता करेंगे कि torque क्या होगा जब हम electric field में dipole पे dipole को रख दें तो उस पर torque कितना एक्ट, एक्ट करेगा या torque कितना होगा वो हम देखेंगे। एंड देन हम लोग क्या करेंगे, कुछ एग्जाम्पल कर लेंगे, कुछ क्वेश्चन सिंपल कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Electric dipole क्या होता है? Electric dipole क्या है, इसको हम बोल सकते हैं कि electric dipole is nothing but, electric dipole is nothing but two equal and opposite, two equal and opposite charges. So electric dipole क्या है? Electric dipole is nothing but two equal and opposite charges separated by, by a small distance. ये जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, काफी स्मॉल होगा, तब हम उसको क्या बोलेंगे, electric dipole. तो electric dipole क्या है, बेसिकली टू चार्जेस होंगे और दो चार्ज का नेचर कैसा होगा, एक प्लस होगा तो दूसरा क्या होगा, माइनस होगा, और दोनों क्या होगा, सेपरेटेड कितना होगा, बहुत ही स्मॉल डिस्टेंस सेपरेटेड होगा, तो हम उसको क्या बोलेंगे, electric dipole. कहने का मतलब क्या है कि जैसे मान लो कि क्या है, एक माइनस चार्ज है यहाँ और एक प्लस चार्ज है यहाँ, मैग्नीट्यूड क्या है दोनों का सेम है, तो हम इसको क्या बोलेंगे कि इसकी वजह से क्या बन रहा है, प्लस माइनस की वजह से क्या बन रहा है, एक dipole बन रहा है। Dipole कहने का मतलब क्या है कि दो पोल, तो दो पोल क्या है, एक प्लस वाला एक माइनस वाला। तो यहाँ पर क्या है, एक माइनस की वजह से पोल बन रहा है, एक प्लस की वजह से पोल, पोल बन रहा है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, dipole. अब इसका एक लेंथ होगा, इस लेंथ को हम लोग ऐसे लिखते नहीं है, इसको हम डायरेक्ट एल नहीं लिख रहे हैं, हम इसको लिख रहे हैं बेसिकली क्या, इसको लिख रहे हैं, जैसे इसको मान लेते हैं सेंटर वाले पॉइंट को मान लेते हैं लेट्स से ओ, तो ये लेंथ को हम लोग बोल रहे हैं कि स्मॉल एल है और ये लेंथ भी क्या है, स्मॉल एल है। मतलब इसको क्या कर, कर दे रहे हैं, दोनों के बीच में हम लेंथ कितना ले रहे हैं, बेसिकली टू एल ले रहे हैं, और इसको क्या कर रहे हैं, हाफ हाफ कर दे रहे हैं, small L and small L. Actual में दोनों के बीच में लेंथ कितना है हमारा, टू एल है।
हम एल भी ले सकते थे, लेकिन क्या है, एल लेने से क्या होता है, फिर उसको डिवाइड करेंगे जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे या फिर जब हम electric field निकालेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, एल बाई टू लिखना उतना अच्छा नहीं लगता, इसलिए हमने क्या लिया, टू एल ले लिया पहले ही, क्योंकि लेंथ कितना भी आप ले सकते हो। तो हमने वैल्यू क्या ले लिया, टू एल, इसको एल एल डिवाइड कर दिया। तो electric dipole क्या है, दो चार्ज है जो कि सेपरेटेड होगा क्या, कितने से, एक बहुत ही स्मॉल डिस्टेंस से, और दोनों के चार्ज क्या होगा, इक्वल एंड अपोजिट होगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, dipole बोलेंगे। और कैसा dipole, electric dipole. एक टर्म आता है जिसका नाम क्या है, dipole moment. इसी में एक टर्म क्या आता है जो कि उसी को हमें ज्यादा इस्तेमाल करना है, वो क्या है, dipole moment. तो dipole moment क्या है, एक टर्म डिफाइन किया गया और वो होता क्या है, dipole moment एक वेक्टर क्वांटिटी है और जिसका वैल्यू क्या होता है, अगर हम मैग्नीट्यूड की बात करें तो इसके, इसके प्रॉपर्टी को इस्तेमाल करके एक dipole moment डिफाइन किया गया और उसका वैल्यू क्या होता है, चार्ज को आप मल्टीप्लाई कर दो दोनों के बीच में डिस्टेंस से, तो डिस्टेंस यहाँ पे कितना है हमारा, या फिर dipole moment क्या है, आप ऐसे भी लिख सकते हो कि dipole moment क्या है हमारा, dipole moment को अगर हमने पी से लिखा, ये वेक्टर क्वांटिटी है, तो पी को हम क्या लिख सकते हैं, q इंटू टू एल। अभी हम सिर्फ मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं। तो dipole moment क्या है बेसिकली, कि आप चार्ज के मैग्नीट्यूड को किससे मल्टीप्लाई कर दो, दोनों के बीच में सेपरेशन से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या हो जाएगा, dipole moment हो जाएगा। चूंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है तो डायरेक्शन हम कैसे बताते हैं, यहां पर हम अगर डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन क्या होता है, इसका जो डायरेक्शन होता है वो क्या होता है, माइनस से प्लस की तरफ क्या होता है, dipole moment का डायरेक्शन होता है। तो ये हमारा क्या होता है, माइनस से प्लस की तरफ। ये बेसिकली हम लोग किसमें फॉलो करते हैं, फिजिक्स में फॉलो करते हैं, केमिस्ट्री में इसके अपोजिट फॉलो होता है। तो dipole moment क्या है, आप चार्ज को, जो चार्ज के मैग्नीट्यूड है उसको क्या करो, उसके सेपरेशन से मल्टीप्लाई कर दो, तो वही क्या हो जाएगा हमारा dipole moment. और इसको हम बहुत इस्तेमाल करेंगे dipole moment, तो आपको याद रखना है ये लीनियर मोमेंटम नहीं है, ये dipole moment है। अगर हम dipole moment का एसआई यूनिट की बात करें तो एसआई यूनिट क्या हो जाएगा dipole moment का, Q इंटू टू एल है, यानी Q क्या है, चार्ज इंटू लेंथ है, तो एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, कूलम मीटर। क्या हो जाएगा इसका एसआई यूनिट, कूलम मीटर हो जाएगा।
और डायरेक्शन कैसे डिसाइड करते हैं, माइनस से प्लस की तरफ एरो कर दो, वही क्या है हमारा dipole moment का डायरेक्शन हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि dipole क्या है, electric dipole क्या है, अगर चार्ज क्या है, दो चार्ज अगर इक्वली क्या है, उसका जो मैग्नीट्यूड है इक्वल है एंड अपोजिट है, और क्या दोनों एक स्मॉल डिस्टेंस से सेपरेटेड है, तो हम उसको उस सिस्टम, उस, उस क्या बोलते हैं, उस सिस्टम को हम क्या बोलेंगे, electric dipole बोलेंगे। और उसमें हमने क्या एक टर्म डिफाइन किया जिसका नाम क्या है, dipole moment. वो क्या होता है, उस चार्ज को उसके बीच के सेपरेशन से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा हमारा dipole moment. ये टर्म आपको याद रखना है। और डायरेक्शन क्या होता है dipole moment का, माइनस से प्लस की तरफ, किसमें, जो हम पढ़ रहे हैं फिजिक्स में, केमिस्ट्री में इसके अपोजिट होता है। तो इस पे एक सिंपल सा क्वेश्चन कर लेते हैं। तो क्वेश्चन क्या हमारा कि मान लो कि एक स्क्वायर है, यहां पर थ्री क्यू चार्ज है, माइनस थ्री क्यू चार्ज है, यहां पर क्यू चार्ज है, यहां पर भी क्यू चार्ज है और यहां पर भी क्यू चार्ज है, और स्क्वायर का साइड का लेंथ कितना है, ए है। तो हमें पता करना है कि इसका नेट dipole moment कितना होगा, पूरे सिस्टम का नेट dipole moment क्या होगा। तो कैसे पता करेंगे, हमें क्या पता करना है, नेट dipole moment, इसका नेट dipole moment क्या होगा इस सिस्टम का, वो हमें पता करना है। तो देखिए यहां पर क्या हमारा थ्री क्यू चार्ज है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम तीन जगह क्यू क्यू कर देंगे तो बेसिकली क्या हो जाएगा, एक क्या बन जाएगा, एक ये dipole बन जाएगा, एक क्या बन जाएगा, ये dipole बन जाएगा और एक ये dipole. Dipole क्या होता है, <clears throat> चार्ज और क्या है, दो, दो इक्वल एंड अपोजिट चार्ज अगर हो और उसके बीच में एक बहुत स्मॉल डिस्टेंस हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, dipole बोलते हैं। <clears throat> सॉरी, तो ये क्या हो जाएगा, तो एक हमारा ये dipole हो गया, एक ये dipole और एक ये, तीन dipole बन गए। अब तीनों की वजह से हमें क्या पता करना है कि नेट dipole moment कितना होगा। देखो तो इसकी वजह से dipole moment क्या होगा, हमने dipole moment का डायरेक्शन बताया था माइनस से प्लस की तरफ, तो ये क्या है, सब प्लस चार्ज है, तो ये क्या होगा, इसका डायरेक्शन इधर होगा, इसका डायरेक्शन इधर होगा और इसका डायरेक्शन इधर होगा। अब लेट से हम इसको मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं लेट से पी वन, इसको मान लेते हैं लेट से पी टू और इसको मान लेते हैं लेट से पी थ्री। वेक्टर क्वांटिटी है तो हमें वेक्टरली ऐड करना पड़ेगा। अगर हम पी वन का मैग्नीट्यूड देखें तो पी वन का मैग्नीट्यूड कितना होगा, Dipole moment कितना होता है, चार्ज को उसके सेपरेशन से मल्टीप्लाई कर दो, उसके बीच में जो डिस्टेंस है उसके म-, उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो चार्ज कितना है हमारा क्यू है, डिस्टेंस कितना है ए है, तो ये कितना हो जाएगा पी ए, पी वन हो जाएगा, और ये किसके बराबर होगा, पी टू के बराबर होगा, क्योंकि इसमें भी क्या है डिस्टेंस दोनों के बीच में गैप कितना है, दोनों के बीच में सेपरेशन कितना है ए है, और ये सेपरेशन कितना है रूट टू ए, तो पी थ्री कितना हो जाएगा, सॉरी ये पी थ्री होगा, तो पी टू कितना हो जाएगा, पी टू का जो मैग्नीट्यूड होगा वो कितना होगा क्यू इंटू सेपरेशन कितना दोनों के बीच में two into A, under root two into A, यानी कितना हो गया root two P A, root two Q A. अब देखो ये वेक्टर क्वांटिटी है तो ये हमारा क्या है पी वन है, ये हमारा क्या है पी थ्री है, दोनों को हम ऐड करेंगे तो किसके अलोंग आएगा, इसके अलोंग आएगा, और इसका वैल्यू क्या होगा, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर का अंडर रूट, तो ये भी हमारा पी है, ये भी हमारा पी है, तो ये कितना हो जाएगा रूट टू पी, और पी थ्री जो पी टू है, पी टू क्या है इसी के अलोंग है, तो हम सिंपली क्या कर देंगे पी टू को ऐड कर देंगे, तो क्या हो जाएगा हमारा जो पी नेट होगा वो क्या हो जाएगा P one plus P two plus P three, क्योंकि एक ही डायरेक्शन में है तो हम वेक्टर नहीं भी लिखेंगे तो काम चल जाएगा, सिंपली हम ऐड कर देंगे, क्योंकि पी वन और पी थ्री का डायरेक्शन क्या है सेम ही आ जा रहा है ऐड करने पे, तो ये दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा रूट टू पी, और ये कितना हमारा, ये हमारा पी टू है, रूट टू पी कितना है, पी का वैल्यू हमारा कितना आया है क्यू ए, और पी टू का वैल्यू कितना आया है रूट टू क्यू ए, यानी टोटल कितना हो गया two root two Q A. तो ये हमारा क्या आ जाएगा पी नेट आ जाएगा, उसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा, और डायरेक्शन किसके अलोंग होगा, इसके अलोंग, क्योंकि ये दोनों का समेशन किधर आया, इसी के अलोंग आया, और फिर हमने इसी को ऐड कर दिया। नाउ हम लोग देखेंगे electric field, नाउ हम लोग क्या देखेंगे electric field due to, due to a dipole. Dipole की वजह से electric field कितना होगा वो हमें देखना है। तो इसमें दो तीन, दो केस बनेंगे। एक केस क्या होगा, dipole के जो dipole है उसके एक्सिस के अलोंग, और दूसरा क्या होगा जो dipole है उसके परपेंडिकुलर यानी इक्विलेटरल, इक्वेटोरियल पोजीशन पे, सॉरी। अब हम लोग देखेंगे क्या electric field due to dipole. तो इसमें दो केस बनेंगे। पहला केस क्या होगा कि हम एक्सिस के अलोंग पता करेंगे। पहला केस क्या होगा कि हम किसके अलोंग electric field पता करेंगे, अलोंग द एक्सिस, ये हम पता करेंगे। और दूसरा केस क्या होगा, परपेंडिकुलर टू द एक्सिस। तो सबसे पहले हम अलोंग द एक्सिस पता करते हैं। जैसे मान लो कि यही हमारा dipole है, ये माइनस चार्ज है और ये प्लस चार्ज है।
क्यू क्यू है, तो हमें पता करना है इसके एक्सिस के अलोंग, मान लेते हैं हम यहाँ पता करना चाहते हैं कि यहाँ पर कितना electric field होगा, पी पॉइंट पे कितना electric field होगा। ये हमारा मान लेते हैं लेट से सेंटर है, ये मान लेते हैं हमारा सेंटर है, तो ये लेंथ कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ लेंथ कितना हो जाएगा एल, हमने माना था टू एल, तो इसको भी एल हो जाएगा। और यहाँ से जो इसके सेंटर से ये पी पॉइंट का डिस्टेंस कितना है एक्स, ध्यान रखना है कि सेंटर से हमने क्या रखा है, पी पॉइंट का डिस्टेंस क्या माना है, एक्स माना है। तो हमें क्या करना है, इस पॉइंट पे हमें क्या पता करना है, electric field. तो इस पे पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम मान लेंगे कि क्या है ये बेसिकली क्या है, एक पॉइंट चार्ज है, ये भी क्या है, एक पॉइंट चार्ज है, तो दोनों की वजह से हम क्या करेंगे, यहां पर electric field पता कर लेंगे। तो माइनस की वजह से electric field किधर होगा, ये क्या है, ये माइनस है, तो इसकी वजह से electric field किस डायरेक्शन में होगा, इस डायरेक्शन में होगा। और प्लस की वजह से electric field किधर होगा, इस डायरेक्शन में होगा। लेट से इसको बोलते हैं ई माइनस, इसको बोल देते हैं लेट से ई प्लस। तो हमारा जो नेट होगा वो क्या होगा, ये ई प्लस वाला बड़ा होगा क्योंकि ये क्या है, नजदीक है, तो क्या होगा, electric field क्या होगा, मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा। तो यहां पर जो नेट electric field होगा वो कितना हो जाएगा हमारा, E plus minus E minus, तो दोनों का जो डिफरेंस होगा वही क्या होगा हमारा नेट electric field हो जाएगा। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, ई प्लस की वजह से कितना हो जाएगा के क्यू, और दोनों के बीच में सेपरेशन कितना है, यहां से यहां एक्स है और ये एल है तो माइनस कर देंगे, यानी कि एक्स माइनस एल का स्क्वायर हो जाएगा। देन माइनस ई माइनस की वजह से कितना होगा electric field, ई माइनस की वजह से कितना हो जाएगा, चाहे तो हम इसको सेपरेटली लिख देते हैं। ई प्लस क्या था हमारा, इसकी वजह से, इसकी वजह से electric field कितना हुआ, के क्यू, के क्यू बाई आर स्क्वायर होता है, आर क्या है, दोनों के बीच में डिस्टेंस, पॉइंट और जिस पे निकालना चाह रहे हैं और जिस चार्ज से निकालना चाह रहे हैं, तो ये डिस्टेंस कितना हमारा एक्स माइनस एल था, इसका स्क्वायर, और ई माइनस कितना हो जाएगा के क्यू, इसकी वजह से electric field कितना है के क्यू, उसको मल्टीप्लाई करने से उसका क्या, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है उससे, उससे क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं, के क्यू बाई आर स्क्वायर, यानी कितना हो जाएगा हमारा एक्स प्लस एल का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा electric field दोनों चार्ज के चार्जेस की वजह से यहाँ पर पी पॉइंट पे इसको यहाँ पे पुट कर देते हैं, प्लस वाला हमने पहले पुट कर दिया, माइनस वाला कितना हो जाएगा हमारा के क्यू बाई एक्स प्लस एल का स्क्वायर। अब यहाँ पे हम क्या ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे, एक्स माइनस एल का स्क्वायर एक्स प्लस एल का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ के क्यू कॉमन ले लिया हमने लेट से, तो ये कितना हो जाएगा x प्लस एल का स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस एक्स माइनस एल का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करना है, एक्सपेंड कर देते तो के क्यू ए कितना हो जाएगा x square L square two x L, ये हो जाएगा minus x square L square और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस टू एक्स एल और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा x square minus L square के पावर टू। सॉल्व कर लेते हैं तो ये ये कैंसिल हो गया, ये कितना आ गया हमारा K Q four x L divided by x square minus L square का होल स्क्वायर। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं two K Q into two L into x divided by x square minus L square के पावर टू। हमने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि हमें पता है कि dipole moment क्या होता है, चार्ज को दोनों के बीच में सेपरेशन से मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या होता है हमारा dipole moment होता है। तो ये बेसिकली क्या है dipole moment है, तो इसको हम dipole moment के टर्म में लिखना चाह रहे थे। तो टू के dipole moment हो गया P into x divided by x square minus L square के होल स्क्वायर। तो ये हमारा क्या आ गया, ई नेट आ गया। ये क्या आ गया हमारा ई नेट आ गया एक्सिस के अलोंग। अब हमारा ई नेट आ गया एक्सिस के अलोंग। हमें पता है कि dipole क्या होता है, दोनों के बीच में जो सेपरेशन होता है वो क्या होता है, एक्चुअल में जो होता है, एक्चुअल dipole क्या होता है, दोनों के बीच में जो सेपरेशन होता है, जो सेपरेशन है यानी कि जो टू एल का वैल्यू है या एल का जो वैल्यू है वो क्या होगा, बहुत ही कम होगा। बहुत कम कहने का मतलब क्या है कि वो माइक्रो में होगा या नैनो में होगा, माइक्रोमीटर या नैनोमीटर में होगा। और जो हमारा सेपरेशन होगा जो यहाँ पे हमें निकालना है वो क्या होगा, सेंटीमीटर इसमें होगा या एम एम में होगा या सेंटीमीटर में होगा। तो बेसिकली क्या है, अगर माइक्रोमीटर क्या होता है ten to power minus six, अगर उसका हम स्क्वायर करेंगे तो एल स्क्वायर का वैल्यू क्या हो जाएगा, बहुत ही कम हो जाएगा। यानी कहने का मतलब एक्स के रेस्पेक्ट में एल स्क्वायर का वैल्यू क्या है, बहुत कम है। कहने का मतलब क्या एक्चुअल में क्या होता है, जो एक्स का वैल्यू होता है वो क्या होता है, बहुत ही बड़ा होता है एल से। यानी कहने का मतलब क्या हो जाएगा कि x square minus L square का वैल्यू क्या हम लिख देंगे, इसको रफली क्या लिख देंगे हम, एक्स स्क्वायर ही लिखेंगे, क्योंकि इसका वैल्यू क्या है, इसके रिस्पेक्ट में इसका वैल्यू क्या है, बहुत ही कम है, इसलिए हमने क्या लिख दिया, एक्स स्क्वायर ही लिख दिया। तो यहां से हम बता बोल सकते हैं कि जो ई नेट है वो बेसिकली क्या हो जाएगा, two K P x divided by x square, यानी क्या हो जाएगा का स्क्वायर, यानी कितना हो जाएगा x to the power four, यानी कितना आ जाएगा हमारा कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा टू के पी, ये हो जाएगा एक्स के पावर थ्री। यानी कि हम लिख सकते हैं कि ई एक्सिस के अलोंग कितना होगा electric field, two K P divided by X cube, ये होगा। तो ये आपको याद रखना है, ये चीज क्या करना है आपको याद रखना है। और यहां पर ध्यान देने वाली एक और बात है कि जो डाइ-, जो dipole moment है, अगर हम बोले कि electric field कैसा क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, electric field कैसा क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि अगर हम electric field को वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो हम कैसे लिखेंगे। अब ध्यान दो कि यहां पर क्या है, हमारा dipole moment का जो डायरेक्शन है वो किधर है, dipole moment का डायरेक्शन किधर होता है, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है, तो ये हमारा dipole moment है। और electric field भी किधर आ रहा है, ये बड़ा है ये छोटा है, यानी कि इस डायरेक्शन में electric field आ रहा है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो electric field होगा वो किसके डायरेक्शन में होगा, dipole moment के डायरेक्शन में होगा। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि टू के पी डिवाइडेड बाय एक्स क्यू, ये हमारा क्या हो जाएगा, बेसिकली वेक्टर फॉर्म हो जाएगा electric field का। तो ये आपको याद रखना है कि electric field एक्सिस के अलोंग कितना होगा dipole की वजह से, टू के पी बाई एक्स क्यू, और वेक्टर फॉर्म क्या होगा, बेसिकली क्या होगा, जो electric field का डायरेक्शन होगा वो किसके अलोंग होगा, dipole moment के अलोंग होगा। और dipole moment कैसे डिसाइड करते हैं, माइनस से प्लस की तरफ जो डायरेक्शन होगा वही क्या होगा, dipole का डायरेक्शन होगा। अब हम लोग देखेंगे इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, या इसको बोल सकते हैं कि इक्विलेटरल डायरेक्शन में dipole के। दूसरा केस क्या है हमारा कि हम परपेंडिकुलर टू द एक्सिस देखेंगे, या फिर आप इसको बोल सकते हो इक्विलेटरल देखेंगे या इक्विटोरियल डायरेक्शन में देखेंगे कि क्या होगा, या इसको बोल सकते हो कि परपेंडिकुलर टू द एक्सिस। तो इसके अलोंग क्या होगा electric field. तो परपेंडिकुलर टू द एक्सिस का कहने का मतलब क्या है कि जैसे मान लो कि यही हमारा क्या है, जो dipole है, थोड़ा सा बड़ा बनाते, ये हमारा dipole है, तो ये हमारा Q है माइनस Q और ये क्या है हमारा प्लस Q। दोनों के बीच में सेपरेशन कितना है टू एल, तो ये हो जाएगा L, ये हो जाएगा L। अब हमें क्या करना है, इसके अलोंग इक्विलेटरल इक्वेटोरियल है या फिर जो एक्सिस है उसके परपेंडिकुलर अलोंग, ये जो बाइसेक्टर है उसके परपेंडिकुलर तो इसके अलोंग हमें पता करना है कि electric field कितना होगा इस लाइन के अलोंग, इस एक्सिस के अलोंग जो कि परपेंडिकुलर है इसके। तो मान लेते कि हमें इस पॉइंट पे लेट से निकालना है electric field, तो हम कैसे निकालेंगे वो देखेंगे। इस पॉइंट पे लेट से निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे वो हमें देखना है यहाँ पर। देखिए तो इसकी वजह से क्या होगा electric field, इसकी वजह से electric field कैसा होगा, इस डायरेक्शन में होगा। इसकी वजह से क्या होगा, ये निगेटिव है तो क्या होगा electric field इस डायरेक्शन में होगा। तो ये बेसिकली क्या है, पॉजिटिव की वजह से इस डायरेक्शन में होगा, नेगेटिव की वजह से इस डायरेक्शन में होगा। और हमें नेट निकालना है तो नेट कैसे निकालेंगे वो हमें देखना है। जैसे मान लेते हैं कि लेट से एंगल ये थीटा है तो ये भी क्या हो जाएगा, थीटा, सिमेट्री है। देखो ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, यानी कहने का मतलब ये थीटा एंड ये भी थीटा। ये हमारा एल है, इसको हमने एक्स डिस्टेंस पे निकाला है तो ये वाला लेंथ कितना हो जाएगा, X square plus L square का अंडर रूट। सिमिलरली ये भी लेंथ कितना होगा, X square plus L square का अंडर रूट। तो हमें यहाँ पर इस पी पॉइंट पे electric field निकालना है जो कि क्या है, dipole के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। तो कितना होगा वैल्यू देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहले तो ई प्लस की वजह से कितना होगा electric field, ई प्लस का वैल्यू कितना होगा, के क्यू, अब ये जो डिस्टेंस है उसका स्क्वायर है, डिस्टेंस कितना हमारा X square plus L square का अंडर रूट। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट खत्म हो जाएगा। या फिर आप सिंपली ऐसे लिख दो कि कितना हो गया हमारा ये K Q by X square plus L square, क्योंकि अंडर रूट का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। सिमिलरली क्या होगा, अगर ई माइनस की अगर हम बात करें तो ई माइनस की वजह से कितना होगा, देख लो इधर होगा वैल्यू कितना होगा के क्यू, ये डिस्टेंस का स्क्वायर, ये डिस्टेंस भी कितना है उतना ही है, तो यानी ये भी क्या हो जाएगा ई माइनस के बराबर हो जाएगा। और इसको हमने लेट से मान लिया कि ई है, इसको हमने क्या मान लिया ई। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये जो electric field है प्लस का क्या होगा, एक इधर इधर कंपोनेंट होगा और एक इधर कंपोनेंट होगा। तो ये थीटा है तो इधर क्या होगा ई प्लस कॉस थीटा है, हमें पता है कि ई प्लस और ई माइनस क्या है सेम ही है, तो बेसिकली क्या हो जाएगा ई कॉस थीटा हो जाएगा और इधर कितना हो जाएगा ई साइन थीटा। सिमिलरली इस वाले का दो कंपोनेंट होगा, एक क्या होगा इधर ई साइन थीटा, क्योंकि ई प्लस और ई माइनस सेम ही मैग्नीट्यूड है, और इधर क्या होगा ई कॉस थीटा। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये वाला क्या है, एक दूसरे को कैंसिल कर देगा। तो कहने का मतलब क्या है कि dipole के अगर हम परपेंडिकुलर डायरेक्शन में electric field की बात करें तो उसका डायरेक्शन कितना होगा, नेट किस डायरेक्शन में आएगा, इस डायरेक्शन में आएगा, और वैल्यू कितना हो जाएगा, अगर हम ई नेट की बात करें तो वैल्यू कितना हो जाएगा, टू ई कॉस थीटा। ई का वैल्यू कितना हमारा, K Q by X square plus L square, और कॉस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, ये हमारा थीटा है तो कॉस थीटा क्या होगा, बेस बाय हाइपोटेनस, यानी कितना हो जाएगा L divided by X square plus L square का अंडर रूट, यानी कि वैल्यू कितना आ गया हमारा, यहाँ पे हमने टू मिस कर दिया, यहाँ पे टू है, टू ई है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा, इसको थोड़ा सजा के लिख देते हैं, के ये हम लिख देते हैं क्यू इंटू टू एल, ये बेसिकली electric dipole हो गया, टू को हमने अंदर लेके आ गए, और ये कितना हो जाएगा X square plus L square के पावर थ्री बाय टू, ये हाफ और ये वन, हाफ वन को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा पावर थ्री बाय टू। तो इसको हम क्या लिख देंगे, ये हो जाएगा के, और ये क्या है क्यू इंटू टू एल को हम क्या बोलते हैं, dipole moment बोलते हैं। Dipole moment क्या होता है, क्यू इंटू टू एल, तो ये क्या हो जाएगा, इसको हम क्या लिख देंगे P divided by X square plus L square के पावर थ्री बाय टू। तो हमारा कितना आ गया, ई नेट कितना आ गया, जो कि परपेंडिकुलर टू द एक्सिस है वो कितना आया, K P by X square plus L square के पावर थ्री बाय टू। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि जो dipole होता है वो बेसिकली क्या होता है, क्योंकि हमें पता है कि एक्चुअल में जो dipole होता है वो क्या होता है, एक्स का वैल्यू क्या होता है, बहुत बड़ा होता है एल से, तो यानी कहने का मतलब ये टर्म क्या हो जाएगा जीरो। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, ई हमारा जो परपेंडिकुलर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ये जो ई नेट है वो कितना हो जाएगा हमारा, जो कि हम perpendicular, perpendicular to the dipole की बात कर रहे हैं, तो कितना हो जाएगा ये के पी और ये कितना हो जाएगा पावर एक्स के पावर थ्री। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, के परपेंडिकुलर हो जाएगा। इसको अगर हम वेक्टर फॉर्म में देखें तो वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे electric field को। अब ध्यान देने वाली बात क्या है कि यहां पर जो dipole moment होगा वो किसके अलोंग होगा, माइनस से प्लस की तरफ होता है, तो ये हमारा पी का डायरेक्शन है। और यहाँ पे देखिए तो electric field का डायरेक्शन किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में है, तो कहने का मतलब पी के अपोजिट डायरेक्शन में electric field है, यानी कि जो परपेंडिकुलर का electric field का जो डायरेक्शन होगा इसको अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो पी के क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में होगा, यानी कि के पी अपोजिट कहने का मतलब माइनस लगाना पड़ेगा बाई एक्स क्यूब। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वेक्टर फॉर्म में क्या हो जाएगा, electric field का वैल्यू हो जाएगा किसके अलोंग, dipole के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, या इसको बोलो कि इक्वेटोरियल डायरेक्शन में। तो हम इन जनरल क्या निकालेंगे, electric field निकालेंगे। इन जनरल क्या होगा electric field, जैसे मान लेते हैं कि यही हमारा क्या है, माइनस है और ये हमारा प्लस है। लेट से हम यही हमारा क्या है, dipole है। दोनों के बीच में सेपरेशन कितना है, टू एल, यानी कि ये हो जाएगा एल, ये हो जाएगा एल। अब हमें किसी भी एंगल पे, किसी भी पॉइंट पे हमें electric field निकालना है। जैसे मान लो कि हमें इस पॉइंट पे क्या निकालना है, लेट से electric field निकालना है, ये पॉइंट है इन जनरल पॉइंट। तो अब हम कैसे करेंगे वो हमें देखना है। तो यहाँ पर हम बेसिकली पिछले जो, जो हमने दो किए थे, एक एक्सिस के अलोंग एक परपेंडिकुलर टू द एक्सिस, उसी का इस्तेमाल करके यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर जो dipole moment का जो डायरेक्शन होगा वो किसके अलोंग होगा, इसके अलोंग होगा। यही हमारा क्या है, पी है। ये क्या है हमारा, पी है, पी वेक्टर फॉर्म में। तो इसके हम क्या करेंगे, दो कंपोनेंट लेंगे। इसके हम क्या करेंगे, दो कंपोनेंट लेंगे। एक तो क्या लेंगे कि जहां पे निकालना है उसी के अलोंग, जैसे हमें पी पॉइंट पे निकालना है तो हम पी पॉइंट के अलोंग ले लेंगे एक, एक कंपोनेंट पी का, और दूसरा क्या करेंगे उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ले लेंगे। परपेंडिकुलर डायरेक्शन कहने का मतलब क्या कि इस वाले एक्सिस के अलोंग। तो कहने का मतलब हम पी को रिजोल्व करेंगे किधर किधर, एक तो कर देंगे किधर, इसके अलोंग। अगर मान लो कि एंगल थीटा है तो ये कितना हो जाएगा पी कॉस थीटा, और ये एक हम क्या करेंगे इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अलोंग कर लेंगे। एक क्या कर लेंगे इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अलोंग, तो ये कितना हो जाएगा हमारा पी साइन थीटा। अब हम क्या करेंगे, अब हम बेसिकली क्या करेंगे, हमें पता है कि देखो हमने देखा था कि एक्सिस के अलोंग कितना होता है electric field. जैसे ये हम अब हम यहाँ पे क्या इसको ट्रीट करेंगे, इसको अलग dipole ट्रीट करेंगे, इसको अलग dipole ट्रीट करेंगे, और इसको हम भूल जाएंगे, ये जो ओरिजिनल था हमारा। और इसकी वजह से electric field पता कर लेंगे यहाँ पर, और इसकी वजह से electric field पता कर लेंगे, जो कि हमने पिछले, पिछले केसेस में किया। एक्सिस के अलोंग कितना होता है electric field dipole की वजह से, और एक्सिस के परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कितना होता है electric field, हमने पता किया पिछले दो केसेस में। तो यहां पर जो बेसिकली हमारा क्या होगा, यहां पर जो electric field होगा वो क्या होगा, इसकी वजह से अलग निकालेंगे और इसकी वजह से अलग निकालेंगे। हमने P को बेसिकली क्या किया, तोड़ दिया, रिजोल्व कर दिया, एक क्या P cos theta और दूसरा क्या P sin theta में। ये हमारा डिस्टेंस कितना है, यहां से यहां का डिस्टेंस कितना है, x है। तो हम कैसे करेंगे, इसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, हम प्रोसीजर आपको लिख दे रहे हैं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, रिजॉल्व कर देना है किसको, P को इन अलोंग, ये हमारा OP है तो OP के अलोंग करना है, और दूसरा क्या करना है, एंड परपेंडिकुलर टू OP। पहला बात तो ये करना है। देन क्या करना है, देन आपका क्या करना है, देन इसकी वजह से आप अलग Electric Field यहाँ पे कैलकुलेट कर लो और इसकी वजह से अलग Electric Field यहाँ पे कैलकुलेट कर दो और नेट आप पता कर लो, दोनों का वेक्टर सम कर लो, तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, नेट Electric Field मिल जाएगा। तो बेसिकली हमें क्या करना है, then calculate, then calculate net electric field at point P। कहने का मतलब पहले इसकी वजह से निकालो, फिर इसकी वजह से निकालो और दोनों को क्या कर लो, ऐड कर लो वेक्टरली। तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, P पॉइंट पे क्या मिल जाएगा, हमारा नेट Electric Field मिल जाएगा। तो सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें पता है कि एक्सिस के अलोंग कितना होता है, ये जो हमारा क्या है, ये जो हमारा P cos theta है उसकी वजह से, ये जो हमारा P cos theta dipole है इसकी वजह से यहां पर Electric Field किधर होगा, हमने बताया था कि एक्सिस के अलोंग क्या होता है, इस डायरेक्शन में होता है, Dipole Moment के अलोंग ही होगा, तो Dipole Moment इसके अलोंग है तो Electric Field भी क्या होगा, इसी के अलोंग होगा, और वैल्यू क्या होगा वो हम देखते हैं। तो लेट से इसको मान लेते हैं, ये बोल देते हैं इसको एक्सिस के अलोंग, और इसकी वजह से किधर होगा Electric Field, हमने पता है कि क्या है, जिस पॉइंट पे हमें निकालना है उसके क्या है, अगर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है तो उसका क्या होता है Electric Field उसके अपोजिट डायरेक्शन में होता है पी के, यानी कहने का मतलब क्या होगा, इसका किधर होगा डायरेक्शन Electric Field का, इस डायरेक्शन में होगा, इसको बोल देते हैं परपेंडिकुलर। तो नेट किधर होगा, नेट हो जाएगा इस डायरेक्शन में। तो सबसे पहले तो हमें ये निकालना पड़ेगा, देन ईटी निकालना पड़ेगा। तो जो पी कॉस थीटा के जो Dipole Moment है उसकी वजह से जो Electric Field होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम क्या बोलेंगे, ई ए, और इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, एक्सिस के अलोंग कितना होता है, टू के पी बाई एक्स क्यू होता है, यानी कहने का मतलब कितना हो जाएगा टू के पी कितना हमारा यहाँ पर पी कॉस थीटा है और डिस्टेंस तो हमारा एक्स ही है, तो यहाँ कितना हो जाएगा एक्स क्यू। और दूसरा किसकी वजह से निकालेंगे हम, पी साइन थीटा जो हमारा क्या है इलेक्ट्रिक मोमेंट है, dipole moment है, उसकी वजह से हमें निकालना है, इसकी वजह से। तो इसकी वजह से क्या होता है, एक्सिस की जो परपेंडिकुलर है उसको क्या होता है, इसके अपोजिट डायरेक्शन में होता है। तो अभी हम डायरेक्शन की बात नहीं कर रहे, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। तो इसका जो मैग्नीट्यूड होगा क्या होगा, ई परपेंडिकुलर वो कितना होता है, वो था क्या के x sorry K P by X Q था, यानी कि के पी यहाँ पे कितना हो जाएगा पी साइन थीटा और ये एक्स क्यू हो जाएगा। तो हमें पता चल गया कि ये कितना है और ये कितना है, तो ये कितना हो जाएगा, ई जो नेट होगा वो कितना हो जाएगा, ई नेट जो बेसिकली क्या हो जाएगा, जो इसका मैग्नीट्यूड होगा वो क्या होगा, ई ए का स्क्वायर प्लस ई परपेंडिकुलर का स्क्वायर का अंडर रूट। अब वैल्यू पुट कर दो आप, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू के P cos theta by X Q का स्क्वायर, यहाँ पे क्या हो गया K P sine theta by X Q का स्क्वायर का अंडर रूट। तो यहाँ पे क्या क्या बाहर निकल जाएगा, K P sine theta K P by X Q बाहर निकल जाएगा, कॉमन है तो के पी बाई एक्स क्यू बाहर निकल गया, ये कितना हो जाएगा हमारा फोर कॉस स्क्वायर थीटा और ये कितना हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा का अंडर रूट। तो बेसिकली हम इसको क्या लिख सकते हैं, के पी बाई एक्स क्यू, ये कितना हो जाएगा हमारा थ्री कॉस स्क्वायर थीटा, एक सा-, एक साइन एक कॉस स्क्वायर थीटा को हटा लिया और sine square plus cos square क्या होता है वन, तो ये बेसिकली क्या हो जाएगा हमारा इतना। तो बेसिकली ई नेट का जो मैग्नीट्यूड होगा इन जनरल वो किधर कितना होगा, K P by X Q three cos square theta plus one का अंडर रूट। ये हमारा क्या हो जाएगा, जनरल फॉर्मूला हो जाएगा। तो अगर आपको ये याद है तो वो दोनों याद रखने की जरूरत नहीं है। और जो एंगल होगा, जैसे मान लेते हैं लेट से एंगल अल्फा है, तो ये एंगल कैसे पता करेंगे, तो हमने सिर्फ मैग्नीट्यूड पता, नेट ई नेट का पता किया कि मैग्नीट्यूड कितना होगा। अगर हमें एंगल पता करना है तो यहाँ से अगर हम टेन अल्फा की बात करें तो टेन अल्फा क्या होगा, this upon this upon this होगा।
क्या होगा tan alpha, this upon this, यानी कहने का मतलब क्या कि E perpendicular by E A, यानी कितना होगा ई परपेंडिकुलर कितना हमारा ये है, यानी कितना हो जाएगा, इसको इसको कट करेंगे तो क्या आ जाएगा बेसिकली ये हो जाएगा tan theta by two. तो ये टेन अल्फा क्या आएगा हमारा tan theta by two, tan theta, theta by two नहीं है यहाँ पर tan theta by two है। तो हमने देखा कि इन जनरल dipole की वजह से कितना आया था हमारा electric field, इन जनरल जो dipole की वजह से electric field आया था वो कितना आया था, ई नेट कितना आया था हमारा, ई नेट कितना आया था, मैग्नीट्यूड की अगर हम बात करें तो कितना था के पी बाई एक्स क्यू, ये था three cos square theta plus one का अंडर रूट, ये फॉर्मूला आया था हमारा। आप चाहो तो इसको क्रॉस चेक कर सकते हो कि ये सही है कि नहीं है, या फिर इससे जो हमारा जो कंडीशन है वो आता है कि नहीं आता है। तो अगर मान लीजिए कि यहाँ पर हमने कंडीशन लिया कि थीटा क्या हो, जीरो डिग्री हो, यानी कि एक्सिस के अलोंग हम बात कर रहे हैं, तो देखो तो ई एक्सिस कितना आ जाएगा ये देख लेते हैं हम लोग, आ रहा है कि नहीं जो हमने पहले निकाला था। कॉस थीटा जीरो यानी कितना हो जाएगा ये के पी बाई एक्स क्यू, ये हो जाएगा कॉस थीटा जीरो यानी कि वन प्लस वन, ये कितना हो गया के पी बाई एक्स क्यू, ये हो गया फोर, यानी कहने का मतलब क्या आ गया टू के पी बाई एक्स क्यू, जो कि हमारा पहले था, मतलब सही है। फिर हमारा दूसरा केस क्या है कि थीटा इक्वल टू अगर हम 90 कर ले तो हमारा जो पहले रिजल्ट आया था वो आ रहा है कि नहीं वो देख लेते हैं। यानी इसको क्या बोलते थे हम लोग, ई परपेंडिकुलर या इक्वेटोरियल, तो ये कितना हो जाएगा के पी बाई एक्स क्यू, ये कितना हो जाएगा कॉस 90 कितना होता है जीरो डिग्री, सॉरी कॉस 90 क्या होता है जीरो, यानी कि three into zero plus one, यानी कितना हो जाएगा के पी बाई एक्स क्यू, जो कि हमारा यही था। ये टू टाइम्स था, एक्सियल वाला टू टाइम्स था इसके मैग्नीट्यूड वाइज। और हमने एंगल देखा था, एंगल का वैल्यू कितना आया था हमारा, टेन अल्फा कितना था, टेन थीटा बाय टू। तो ये सब चीजें आपको याद होना चाहिए, ये और ये एंगल। तो यहां पर बेसिकली क्या है, मान लो कि हमारा क्या है माइनस है, ये हमारा प्लस है। तो यहां पर क्या है, मैं इस जनरल पॉइंट पे हमें निकालना था electric field, तो किधर आ रहा था हमारा electric field, ये था नेट हमारा, ये हमारा अल्फा था। तो अगर आप पूछे कि इसका जो डायरेक्शन है इसके अलोंग इससे कितना है, ये थीटा है और ये अल्फा है, तो इससे कितना एक्सिस पे है, कितना एंगल पर है electric field नेट, तो हम बोलेंगे कि पहले थीटा पे ऐसे कर लो, थीटा एंगल जाओ, फिर देन अल्फा एंगल जाओ। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, यहां से जो एक्शन हो जाए, यहां से जो डायरेक्शन होगा, dipole moment से जो डायरेक्शन होगा वो क्या हो जाएगा, बेसिकली थीटा प्लस अल्फा हो जाएगा। चलिए, तो हमारा लास्ट जो टॉपिक था थियोरेटिकली वो क्या है हमारा, torque के बारे में हमें जानना है। तो क्या है हमारा कि torque क्या होगा, torque on electric dipole. जब हम उसको electric field में रखेंगे तो उस पर torque कितना लगेगा वो हमें पता करना है। Electric dipole पे हमें torque पता करना है, जब हम उसको किसमें रखें, एक यूनिफॉर्म electric field में रखेंगे तो कितना torque होगा वो हमें पता करना है। तो करते, जैसे मान लेते हैं कि यही हमारा dipole है, लेट्स से ये हमारा क्या है, dipole है। Electric field कैसा है, यूनिफॉर्म electric field है, कुछ इस तरह का। कैसा है electric field, यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म electric field है। यहां पे मान लेते हैं कि माइनस क्यू चार्ज है और यहां पर क्या है, प्लस क्यू चार्ज है। ये मान लेते हैं कि इसका सेंटर है, तो ये हो जाएगा कितना, एल, और ये भी हो जाएगा एल। तो हमें पता करना है कि इस पे torque कितना लगेगा। देखो हम जैसे ही इसको electric field में रखेंगे तो क्या होगा, ये हमारा क्या है, क्यू चार्ज है, तो क्या होता है, चार्ज पे क्या होता है, electric field में फोर्स लगता है, और किधर फोर्स लगता है, पॉजिटिव चार्ज में किधर फोर्स लगता है, electric field के अलोंग लगता है। यानी कहने का मतलब क्या होगा, इधर फोर्स लगेगा और वैल्यू कितना होगा, क्यू इंटू ई होगा। और नेगेटिव चार्ज में क्या होता है, फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है और वैल्यू कितना होगा, मैग्नीट्यूड कितना होगा, क्यू इंटू ई। तो हमें तो पता है कि इस पे फोर्स लग रहा है, लेकिन यहां पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि इस पे जो नेट फोर्स है वो क्या है, जीरो है। अब देख लो, जितना इधर फोर्स लग रहा है उतना ही इधर लग रहा है। तो नेट फोर्स जीरो है तो क्या होगा, ये क्या होगा, मूव नहीं करेगा, इस पे कोई एक्सेलरेशन नहीं होगा, लीनियर एक्सेलरेशन नहीं होगा। लेकिन आपने जब torque पढ़ा होगा तो torque में क्या होता है, अगर नेट फोर्स जीरो भी है तब भी क्या हो सकता है, torque हो सकता है। क्योंकि torque क्या होता है, एक रोटेशन, रोटेट करने की एक कैपेबिलिटी होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, torque बोलते हैं। और torque होता क्या है, उसका फॉर्मूला क्या होता है torque का, torque क्या होता है, अगर हम torque की बात करें, इसको हम टाउ से लिखते हैं और ये वेक्टर क्वांटिटी है, तो ये क्या होता है, आर क्रॉस एफ। ये फॉर्मूला है, आप इलेवेंथ में पढ़े होंगे। torque क्या होता है, आर क्रॉस एफ। इसका मतलब क्या है कि जैसे मान लो कि ये पॉइंट है, ये आर लेंथ है और इस पे हमने ऐसे फोर्स लगाया या ऐसे फोर्स लगाया लेट से, ये एंगल थीटा है, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, इसके अलोंग एक torque होगा। बेसिकली क्या होगा, ये जो ये मान लो कि ये रड है और इसको हमने कैसे खींचा, इस पे ऐसे फोर्स लगाया इस रड पे, तो बेसिकली रड कैसे रोटेट करेगा, ऐसे रोटेट करेगा। ये हिंज है मान लो, तो इसके अलोंग कैसे रोटेट करेगा, ऐसे रोटेट करेगा। तो यही क्या है हमारा torque है। और torque का यहाँ पे मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा या वैल्यू क्या लिखेंगे हम, torque क्या हो जाएगा, आर क्रॉस एफ होता है। इसको हम लिख देंगे तो क्या हो जाएगा, आर एफ साइन थीटा। एंगल क्या है, आर और एफ के बीच का एंगल है। तो यहाँ पे भी क्या है, torque वही है। अब देख लो, ये मान लो कि ये क्या है, इसके अलोंग हिंज तो नहीं है, लेकिन ये क्या है, इसके अलोंग क्या करेगा, ये रोटेट करेगा। ये सेंटर ऑफ मास का कंसेप्ट है, तो ये बेसिकली क्या हो जाएगा, ये सेंटर ऑफ मास हो जाएगा इसका, क्योंकि इसका मास मान लेते हैं कि यहाँ पर मास एम है, चार्ज बिना मास के तो आएगा नहीं। तो बेसिकली क्या होगा, ऐसे रोटेट करेगा, क्योंकि क्या इधर फोर्स ऐसे लग रहा है, इधर फोर्स ऐसे लग रहा है, तो ये बेसिकली क्या है कि इस पे फोर्स इधर लगेगा, इस पे फोर्स इधर लगेगा, तो ये बेसिकली क्या होगा, ऐसे रोटेट करेगा। और ये कहाँ आना चाहेगा, मीन पोजीशन पे, यहाँ पर जहां पे कोई फोर्स, देखो नेट फोर्स तो हमेशा जीरो है, लेकिन यहाँ पर जो torque है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो क्या आएगा, हमेशा इसके डायरेक्शन यहाँ पे आना चाहेगा, लेकिन वो मोमेंटम की वजह से क्या होगा, फिर ऐसे चला जाएगा, फिर ऐसे ऐसे होते रहेगा, तो फिर एस एच एम का भी केस बन जाएगा। लेकिन हमें वो नहीं करना, हमें क्या करना है, बेसिकली इस पे नेट torque पता करना है। तो वो कैसे करेंगे हम लोग, हमें पता है कि torque का फॉर्मूला कितना होता है, आर क्रॉस एफ। तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज की वजह से, इसकी वजह से क्या इतना torque होगा वो हम देख लेते हैं। पॉजिटिव चार्ज की वजह से torque क्या होगा, आर क्या है, ये है हमारा, ये वेक्टर आर है, तो आर को हमने कितना लिया है, एल, और एफ किधर है, एफ कितना है हमारा, क्यू ई, या ऐसे लिख दो इतना, और दोनों के बीच में एंगल क्या है, लेट से मान लेते हैं कि लेट से ये एंगल थीटा है, ये एंगल क्या है हमारा, थीटा है, तो ये क्या एंगल होगा, ये भी एंगल क्या हो जाएगा, थीटा, यानी क्या लिख देंगे, L into Q E sine theta, यानी कितना हो जाएगा, Q E L sine theta. ये हमारा प्लस की वजह से torque होगा, डायरेक्शन किधर होगा, डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट वाला, ये हो गया आर, एल हो गया आर और ये हो गया फोर्स, तो डायरेक्शन किधर होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यानी कितना इसको हम ऐसे लिखते हैं। तो हमारा torque का डायरेक्शन किधर हो जाएगा, इस डायरेक्शन में। ये प्लस की वजह से आया, अब हम माइनस की वजह से torque निकालते हैं, तो माइनस की वजह से torque क्या होगा, इसकी वजह से torque क्या होगा, ये आर और ये है एफ, यानी कितना हो जाएगा L into Q E, angle क्या है इसके बीच में, ये थीटा हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा क्यू ई साइन थीटा, और डायरेक्शन किधर होगा, इसमें भी डायरेक्शन किधर हो जाएगा, हो जाएगा Q E L sine theta. Direction देखो तो डायरेक्शन कैसे डिसाइड करते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट वाला राइट हैंड थंब रूल, तो हो गया आर, ये हो गया एफ, तो डायरेक्शन किधर होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। मतलब इसकी वजह से भी क्या आया था डाउनवर्ड, और इसकी वजह से भी क्या आया था डाउनवर्ड, तो इसको भी हम डाउनवर्ड, या फिर इसको आप ऐसे भी लिख दो कि एंटी क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है, दोनों एक ही चीज है, चाहे आप ये लिखो या ये लिखो, तो आप इसको भी लिख सकते हो। कहने का मतलब क्या है कि दोनों का डायरेक्शन क्या है, torque का सेम डायरेक्शन में है, तो कैंसिल नहीं करेंगे, यानी क्या करेंगे वो रोटेट करेंगे। तो यहाँ पर जो नेट torque हो जाएगा वो बेसिकली क्या हो जाएगा, जो torque जो नेट होगा वो क्या होगा, टी प्लस की वजह से और torque माइनस की वजह से, यानी कितना हो जाएगा two Q E L sine theta. Direction कितना होगा, वर्टिकली डाउनवर्ड, इसके अलोंग पेन प्लेन के परपेंडिकुलर डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा, क्रॉस का मतलब ये है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं Q into two L into E sine theta. इसको हम क्या लिखते हैं, क्यू इंटू टू एल क्या है, dipole moment है, तो इसको हम लिख देंगे P E sine theta. Direction क्या है, वर्टिकली डाउनवर्ड, तो ये हमारा क्या आ गया, हमारा torque नेट आ गया। इसको अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं, लेकिन इसको तो हम क्रॉस प्रोडक्ट में अगर हम कर दे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, वर्टिकली डाउनवर्ड है तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो क्या कि torque जो नेट है वो बेसिकली क्या है, पी क्रॉस ई है। क्योंकि देखो पी क्रॉस ई करेंगे तो क्या होगा, पी हमारा क्या आएगा, इस डायरेक्शन में पी आएगा, माइनस से प्लस की तरफ पी होता है, और ई है इस डायरेक्शन में, तो इसको हम क्रॉस करेंगे तो क्या होगा, वर्टिकली डाउनवर्ड आएगा, यानी कि डायरेक्शन क्या है, सेम डायरेक्शन है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पी क्रॉस ई। और ये आपको याद रखना है कि dipole की वजह से क्या होता है, जो torque लगता है electric field में, यूनिफॉर्म electric field में, वो कितना होता है, पी क्रॉस ई होता है, या पी साइन थीटा उसका मैग्नीट्यूड होता है। और फिर आप मैकेनिक्स इस्तेमाल करो, क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। तो हमारा electric field में जो अगर हम dipole को रख दें तो torque कितना आया था हमारा, torque electric field में कितना आया, पी क्रॉस ई, या इसको लिख सकते हैं क्या कि torque कितना है, मैग्नीट्यूड कितना है, पी ई साइन थीटा। जहां थीटा क्या है, थीटा बेसिकली आप बोल सकते हो कि angle between P and E है, dipole moment और electric field के बीच का एंगल है।
अगर हम थीटा अगर जीरो कर दें, इफ हम क्या कर दें, थीटा जीरो कर दें, यानी कहने का मतलब क्या है कि यही हमारा electric field है और dipole moment, dipole को हम कैसे कर दें, ऐसे रख दें, ये हो गया माइनस, ये हो गया प्लस, तो इस पे क्या होगा, जो torque होगा वो क्या हो जाएगा, थीटा अगर जीरो कर दें तो torque क्या हो जाएगा, साइन जीरो यानी कि जीरो हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है, इस पे फोर्स इधर लगेगा और इस पे फोर्स इधर लगेगा, लेकिन क्या है, आर कुछ है नहीं, ये क्या है, जहां उसका सेंटर उसी से लाइन पास कर रहा है तो आर का वैल्यू नहीं होगा, यानी कि torque क्या हो जाएगा, जीरो। अगर यही थीटा क्या कर दें तो ये बेसिकली क्या होगा, torque मिनिमम हो जाएगा। अब यही अगर हम थीटा क्या कर दें, 90 डिग्री कर दें, तब क्या हो जाएगा, torque का वैल्यू पी ई हो जाएगा, यानी कि torque क्या हो जाएगा यहाँ पर मैक्सिमम होगा। 90 कहने का मतलब क्या है कि dipole को आप कैसे प्लेस कर दो, कुछ इस डायरेक्शन से प्लेस कर दो, तो क्या हो जाएगा ये, इस पे torque क्या लगेगा मैक्सिमम, एक इधर और एक इधर, तो क्या होगा, और दोनों के बीच में लेंथ कितना है, आर्म लेंथ कितना है, टू एल, तो बेसिकली क्या हो जाएगा हमारा, इतना क्या हो जाएगा, torque हो जाएगा। तो इस पे एक सिंपल सा क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या है कि जैसे कि मान लो कि एक हमारा क्या है, dipole है, रड नहीं है, dipole है। यहां पर मान लेते हैं कि माइनस चार्ज है और यहां पर क्या है, प्लस चार्ज है, और ये किसमें रखा हुआ है, uniform electric field में रखा हुआ है। किसमें रखा हुआ है, uniform electric field में रखा हुआ है। तो हमें क्या पता करना है, ये एंगल मान लेते हैं 30 डिग्री है, तो हमें क्या पता करना है कि इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा, इसके अलावा इसका जो एंगुलर एक्सेलरेशन है वो कितना होगा। हमें क्या पता करना है, angular acceleration of this dipole. तो कैसे पता करेंगे, चूंकि हमें पता है कि torque क्या होता है, पीई साइन थीटा होता है, है कि नहीं। तो torque कितना होता है, पी साइन थीटा, और आपने मैकेनिक्स में पढ़ा होगा सेन अति मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, उसमें जो torque डिफाइन किया गया वो क्या होता है, आई इंटू अल्फा, जहां आई क्या है, आई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, और अल्फा क्या है, एंगुलर एक्सेलरेशन, जो हमें पता करना है। तो यहां से हम लिख देंगे आई अल्फा, ये हो जाएगा हमारा क्या, P sine theta, P क्या होता है Q into two L E sine theta, sine theta यानी साइन थर्टी डिग्री। आई को हम क्या लिखेंगे, ये क्या है, एक यहाँ पे चार्ज है, एक यहाँ पे चार्ज है, तो मास भी क्या होगा, यहाँ होगा एंड यहाँ होगा, यानी कि क्या हो जाएगा, तो डिस्क्रीट मास है तो उसकी वजह से लेगा थी मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा एम आर स्क्वायर, इसकी वजह से एम आर स्क्वायर होगा, यानी कि आर कितना हमारा एल है तो एम एल स्क्वायर और देन एम एल स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा इस सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अल्फा में निकालना, ये क्या हो जाएगा Q into two L E sine theta कितना है one by two, sine thirty one by two हो जाता है। तो यहां से क्या आ जाएगा हमारा alpha Q L E divided by two M L square, एक एल से एल कैंसल, यानी कितना आ गया Q E by two M L. तो ये क्या हो जाएगा हमारा एंगुलर एक्सेलरेशन हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। अगर मान लो क्या है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है, अगर यूनिफॉर्म नहीं रहेगा तो क्या होगा, इधर फोर्स कुछ और लगेगा, इधर कुछ और लगेगा, तो क्या होगा, और नेट फोर्स क्या होगा यहाँ पे जीरो नहीं होगा, तो क्या होगा, रोटेट भी करेगा और आगे भी जाएगा, तो वो सब थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लेकिन कहने का मतलब क्या है कि यूनिफॉर्म रहेगा तभी क्या होगा, नेट फोर्स जीरो होगा और इसी के अलोंग क्या होगा, ये रोटेट करेगा। रोटेट करने का मतलब ऑसिलेट करेगा, rotational oscillation. Thanks for watching.